नमस्कार, Money Mantra में हम बात करेंगे पैसे और पॉलिसी की। आपके साथ मैं हूँ मेहराज दुबे और आज बात करना है minerals की, natural resources की। हमारे देश में बहुत सारी प्राकृतिक संपदा है जो हमारी अमीरी का की वजह बन सकती है, लेकिन क्या उससे जुड़े कुछ मसले हैं जिन पर बैठकर चर्चा करनी होगी, समझना होगा। तो आज Money Mantra में चर्चा करेंगे कि क्या हमारे देश में mining जो जो खदानें हैं वो करप्शन का एक बहुत बड़ा जरिया बनकर रह गई हैं। ये भी बात करेंगे कि क्या एक घूस के लिए हमारे जो natural resources हैं वो बिकाऊ बन गए हैं सिर्फ छोटी सी घूस के लिए, और क्या हम रिस्पॉन्सिबल mining करके आगे ग्रो कर सकते हैं। बहुत सारे फायदे भी हो सकते हैं mining के अगर हम उसको रिस्पॉन्सिबल जिम्मेदारी के। अर्थशास्त्री और वरिष्ठ पत्रकार Paranjoy Guha Thakurta, गोपाल कृष्णा हमारे साथ है टॉक्सिक वॉच अलायंस के, और हमारे साथ हैं RP Balwan, Forest services में रह चुके हैं, Forest conservator रह चुके हैं, और अब वेदांत ज्ञान मिशन में ज्ञानानंद सरस्वती के नाम से जाने जाते हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले गोपाल आपसे जानना चाहेंगे कि ये, ये किस तरीके का करप्शन mining में हो रहा है, क्या हो रहा है, अचानक mining हमेशा न्यूज में क्यों रहती है, क्या पहले mining नहीं होती थी, ये मामला क्या है?
ऑफिशियली संसद में ये स्वीकार किया जा चुका है कि अपने देश में एटी टू थाउजेंड illegal माइंस हैं, mining हो रहे हैं, सिर्फ आठ हजार माइंस लीगल हैं। जब ये एडमिशन हो चुका है फिर रेक्टिफाइंग मेजर्स, कुछ उसको सुधार के लिए कोई कदम उठा, उठता हुआ दिखता नहीं। यही नहीं, संसदीय समिति, parliamentary standing committee coal and steel, Kalyan Banerjee उसके चेयरमैन, उनकी रिपोर्ट है, वो पूरा दस्तावेज बताती है टेस्टिमोनीज के साथ कि illegal माइंस हो रहे हैं। तो जब सरेआम खुलेआम गैर कानूनी ढंग से खनन हो रहा है, प्राकृतिक संसाधनों का you know exploitation हो रहा है और गवर्नमेंट कोई मेजर नहीं ले पा रही है, तो सवाल स्टैंडिंग कमेटी भी पूछती है और हम लोग भी पूछते हैं कि आखिर क्या वजह है कि सरकार illegal mining को और corruption, illegal mining is corruption. और in fact controller auditor general की रिपोर्ट अभी नहीं, अभी पिछले साल भी एक रिपोर्ट आई थी जिसमें बताया था कि 239 illegal माइंस काम कर रहे हैं बिना किसी क्लियरेंस के। तो ये सिलसिला करप्शन का कोई आइसोलेशन नहीं है, ये लग रहा है पैटर्न है। कहीं लीगल हो रहा हो तो वो एक्सेप्शनल है,
कहीं लीगल mining हो तो वो एक्सेप्शन है, वो अपवाद है, गोपाल कृष्णा का कहना है। Paranjoy, यहाँ पर बात पॉलिसी की तो अपनी जगह है और भी करेंगे विस्तार से, लेकिन एक बहुत बड़ी वजह है कि माना जा रहा है कि अब natural resources हम विदेशी कंपनियों को भी अलाउ कर रहे हैं, हमारी कंपनियां भी कर रही हैं बहुत हद तक, और उससे बहुत सारी क्रांति आने वाली है, बहुत फायदा होने वाला है। ये कितना सच है? क्या वहीं पर कहीं गड़बड़ है जब हम Illegal और लीगल mining का जो डिफरेंस जानना चाहते हैं?
जिसका फ़ायदा आएगा वो हाँ हमारे देश के लोग नहीं हैं, देश का आम आदमी नहीं है। दुख की बात है जिसका फ़ायदा वो खनन करके जो मुनाफा कमा रहे वो हमारे देश के जिसके ज़मीन में खनन हो रहे जो जहाँ पे वहाँ रहते हैं हमारे आदिवासी और हमारे जो सबसे कमज़ोर हिस्से हमारे समाज के, उनको तो बिल्कुल फ़ायदा नहीं होता है। उनके एक तरह से ये जो प्राकृतिक संपद है एक तरह से उनके लिए एक अभिशाप हो गया। जैसे अर्थशास्त्री कहते हैं रिसोर्स कर्स, जो प्राकृतिक संपद जो इनका फ़ायदा के लिए, ये पूरा देश का संपत्ति है, किसी एक व्यक्ति का नहीं है। और मैं समझता हूँ ये सरकार का भी नहीं है, ये देश के आदमी के जो संपद है। और सरकार देश के आम आदमी के हित में जब काम नहीं करे, करते हैं तो यही हो जाता है। और ये जो सवाल आपने पूछा, आज नहीं बहुत सालों से गैर कानूनी तरह से खनन हो रहा है, मगर इन्होंने सरकार रोका नहीं। सरकार का जो नियंत्रण करने का जो संस्था है जैसे IBM, Indian Bureau of Mines, ये इतने कमजोर है, किसी के खिलाफ सजा देने का भी क्षमता नहीं है। तो गैर कानूनी खनन दिन के दिन, साल एक बार, दशक के दशक बढ़ता रहा। और आपने अभी अभी देखा, आपने सोचा कि टू जी स्कैम विश्व का, भारतवर्ष का सबसे बड़ा घोटाला है, एक लाख बहत्तर हजार करोड़। तो यही सीएजी का रिपोर्ट अभी कह रहे हैं कि जो जिस तरह से कोयला का जो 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 माइंस दिया गया निजी संस्था को, देश का नुकसान दस लाख करोड़ से भी ज्यादा।
Do you have the NDTV Profit app? All the markets, all the news, and your own homemade, ready-made portfolio available there for you.
We will right now answer what you should sell, what you should buy when markets are down.
Download at ndtvprofit.com slash apps. Get the best app from the channel you trust.